हेलो फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ बाल मुकंद मौर्या और आप देख रहे हैं ग्यान एक्सपी तो इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे MS Excel के कुछ important shortcut keys जो अक्सर exam में पूछे जाते हैं और इन shortcut keys को हम practical के साथ में explain करने वाले हैं तो इससे उके तो सबसे पहली shortcut keys है alt या फिर f10 इन दोनों से क्या कर सकते है menu को active कर सकते हैं किस ताइगे से तो यहाँ पे देखिए जैसे मैं यहाँ पे प्रस करता हूं तो हमारा view menu active हो जाता हूं इसके अंदर जो sub menu है ribbon के अंदर वो सारे के सारे active हो जाते हैं और इसी तहीं किस अगर हम यहाँ पे प्रस करते हैं f10 तब भी यही same changes आपको देखने को मिलेंगे तो दोनों हम एक ही काम के लिए यूज़ करते हैं next है alt plus equal alt के साथ में अगर आप equal sign यूज़ करते हैं तो अपने आप जोडने के लिए shortcut की है means auto sum का एक shortcut की है तो मैं अगर यहाँ पे डालता हूं four और यहाँ पे डालता हूं five और इन दोनों को हम करते है select with एक extra cell के साथ में और अगर हम यहाँ पे press करते है alt के साथ में equal sign तो आप देखेंगे कि यहाँ पे auto sum हो जाता है तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे nine आ चुका है तो इस देखे से auto sum की है shortcut की होती है ओके next यहाँ पे shortcut की है alt plus enter इसलिए क्या होता है उसी cell में नई line शुरू करने के लिए हम use करते है और प्लस इंटर माल लिजए यहाँ पे हम कुछ भी type कर रहे है और यहाँ पे अगर हमें new line start करने है तो हम alt के साथ में enter key प्रस करेंगे तो automatic आप देखेंगे कि यहाँ पे new line start हो चुकी तो अगर मैं यहाँ पे कहीं बाहर प्रस करता हूँ तो आप इस cell में देखेंगे यह दो lines आ चुकी है इसी तरही के से alt के साथ में अगर F1 प्रस करत तो आप देखेंगे यहां पे चार्ड सीट इंसर्ट हो चुकिया यह और यह होता है चार्ड सीट तो मैं वापस इसको उसी स्टेज में लेके जाता हूं नेक्स्ट है अल्ड प्लस एफ टू इससे क्या होता है सेव एज के लिए जो सौटकट की है या सेव एज के लिए हम सौटकट की जो यूज करते हैं होता है अल्ड एफ टू इसको हम करके आपको दिखा रहे हैं सेव एज के यहां पे देखें एक डैलक बॉक्स ओपन हो गया जो कि save as का है अगर आप इस file को किसी दूसरे नाम से save करना चाते हैं तो हम save as यूज़ कर सकते हैं तो next shortcut की है alt plus f4 अगर आप workbook से बाहर जाना चाते हैं तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं alt f4 अभी यहाँ पे देखें मैंने सिर्फ एक ही workbook को open कर रखी तो इससे बाहर नहीं जा सकते हैं तो alt f4 किसी workbook से बाहर जाने के लिए से यूज़ कर सकते हैं अगला है alt f8 तो यहाँ पे micro dialogue box open करने के लिए इसको यूज़ करते हैं तो alt f8 अगर हम यहाँ पे press करते हैं in case तो आप देख पाएंगे कि क्या होता है alt f8 मैंने press किया तो जो हमारा micro का dialogue box होता है वो open हो जाता है और यहाँ से आप micro record कर सकते हैं तो यहाँ पे हमें simply कोई देना होता है name और यहाँ से micro करते हैं create यह micro कैसे use करते हैं यह सारी चीजे मैं excel के और word के वीडियो में अलड़ी पहले से बता चुका हूँ तो हम इस पे जादा इसको focus नहीं करेंगे अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं उसको next है alt के साथ में i plus c अगर आप press करते हैं तो क्या होता है column insert कर सकते हैं column insert करनी की यह भी shortcut की होते है तो अगर मैं यहाँ पे column insert करना चाता हूँ जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ भी type कर दिया ताकि आपको दिख जाए और यहाँ पे मैंने hs type कर दिया अब इस column पे हम यहाँ पे करते हैं click इसके बाद हम press करेंगे alt के साथ में i plus c तो alt i or c जैसे ही मैंने यहाँ पे press किया तो automatic क्या होता है कि एक column यहाँ पे insert हो जाएगा तो मैं इसको करके दिखाता हूँ अभी आपको alt के साथ में i c एक साथ हम press करेंगे तो automatic दिख पा रहे होंगे कि यहाँ पे column insert हो गया जैसा कि मैंने यहाँ पे type किया था यहाँ पे type किया था और बीच में कोई भी column नहीं था तो अभी यहाँ पे नया column आ चुका है इसी तरीके साग तो next shortcut की है alt plus i plus r अगर आप एक row insert करना चाते हैं तो उसके लिए हम इस shortcut की को use कर सकते है alt के साथ में i plus r आपको press करना है और इसके बाद यहाँ पे एक नई row insert हो जाएगी तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखा रहा हूँ alt के साथ में i r प्रस करते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं seat 2, 2 seats है हमारे पास तो यहाँ पे हम एक नई seat insert करना चाते हैं तो इसके लिए हम use कर सकते हैं alt shift और f1 जैसे ही press करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे seat 3 एक नई seat आ चुकी है तो seat add करने की shortcut की है next है alt plus shift plus f2 workbook save करने के लिए होता है तो यहाँ पे क्या होता है cell को delete करने के लिए shortcut key यूज होती है अगर आप विसी cell को delete करना चाते है next है control plus colon अब इससे क्या होता है आपको easily समझ में आ जाएगा काफी common shortcut की है और कई बार exam में पूछी आते तो अगर आपको date insert करना है तो control plus colon यूज कर सकते हैं तो हम यहाँ पे use करेंगे control plus zero तो control के साथ में मैंने प्रस किया zero अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो यह column hide हो चुका है next है control plus one cell dialog box को format करने के लिए shortcut key यूज करते हैं तो अगर किसी cell को format करना है तो उसके लिए हम use करेंगे control के साथ में one तो आप देखेंगे एक अलग से यहाँ पे dialog box आता है और जहां से हम cell को format कर सकते हैं और यह भी shortcut की important है कई बार exam में पूछी जा चुकी है next है control plus three तो अगर आप किसी text को करना चाते हैं italic Excel के अंदर तो आप control plus three use कर सकते हैं फोर प्रस करते हैं तो यह underline हो चुका है इसी तरीके से काटने के लिए means जो हमारा cross एक line आता है तो यहाँ पे control plus five से कर सकते हैं तो इससे आपको समझ में आएगा देखी जो हमारा letter है उसमें बीच में एक line आ गई तो अगर किसी letter को cut करना इसी तरीके से line के through तो हम यहाँ पे control plus five यूज कर सकते हैं next है control plus nine अगर आप किसी row को hide करना चाते हैं तो आप इस shortcut key को यूज कर सकते हैं next है control plus a तो यहाँ पे range के सभी cell को select करने के लिए होता है तो इसको हम यूज कर सकते हैं यहाँ पे दिखिए अगर मैंने यह range ली और इसके सारे cells को हमें select करना है तो control plus a यूज कर सकते हैं तो जैसा कि आप जानते इस पूरी seat को अगर हम select करना चाते हैं तो control plus a करेंगे सारे cells हमारे select हो चुके हैं next है control plus b bold करने की shortcut की होती है जैसे की word में यूज करते हैं उसी तरही के same यहाँ पे भी हम यूज करते हैं next है control plus c copy करने की shortcut की है और यहाँ पे control plus d column को fill करने की shortcut की है next है control plus end इससे क्या होता है work seat के आखरी cell में अगर आप जाना चाते हैं तो control plus end इस shortcut की को use कर सकते हैं बहुत simple इस shortcut की है कई बार exam में पूछे आते next है control plus f तो यहाँ पे अगर आप किसी letter को या किसी content को आप search करना चाते हैं excel seat में तो आप control plus f यूज कर सकते हैं next है control plus f 10 अगर आप maximize या minimize करना चाते हैं work seat को तो यहाँ पे shortcut की को आप use कर सकते हैं next है control plus f 11 तो यहाँ पर क्या है 4.0 micro seat अगर आप डालना चाते हैं तो इसके लिए हम use कर सकते हैं तो micro seat होता क्या है मैं आपको करके दिखा रहा हूँ जैसे कि यहाँ पर control के साथ में F11 प्रस करेंगे तो micro seat यहाँ पर आप देख पा रहेंगे जाते हैं तो यह shortcut की word और excel दोनों में common होती है तो यहाँ पर अगर हम control के साथ में F12 प्रस करते हैं तो जो हमारा file open का dialogue box है वह open हो जाता है next है control के साथ में F3 अगर आप प्रस करेंगे तो नाम default करने के लिए होता है तो अगर आप किसी cell का कोई नाम देना चाहते हैं यह भी bit important feature होता है यहाँ पर देखिए हर एक cell का address होता है तब भी आप किसी भी cell का या किसी भी पूरे cell selected cell के block का नाम आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं आप यूज कर सकते हैं, calculations के लिए जिस तरीके से हम cell address को यूज करते हैं, calculation के लिए उसी तरीके से आप name box को भी यूज कर सकते हैं, तो इसके लिए shortcut की है, control के साथ में हम 3 press करते हैं, तो यहाँ पे देखी, यह आगी हमारा name manager और यहाँ पे आप किसी भी selected cell को या selected range को कोई भी एक नाम दे सकते हो, इसको कैसे यूज करना है, यह सारी चीजे मैं practically अलड़ी बता चुका हूँ, Excel के वीडियोस में, तो आपने अगर देखा होगा तो याद आ रहा होगा, अगर आपने नहीं देखा है, तो इस वीडियोस को आप देख लीजे नेक्स्ट है, control प्लस F9, workbook minimize करने की shortcut की होती है तो अगर हम यहाँ पे control के साथ में F9 प्रस करते हैं, तो देखिए workbook हमारी हो चुकी है minimize, ओके और इसी तहीं के से अगर हम control के साथ में F10 प्रस करेंगे, तो यह maximize हो जाएगी अलकि मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, control के साथ में F10 से workbook हमारी maximize हो जाती है, restore हो जाती है next है control plus G, यह go के लिए है, किसी भी cell पे, किसी भी page पे जाने के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं, control के साथ में G और यह same shortcut की word में भी आप यूज कर सकते हैं, किसी भी particular line, page, paragraph पे जाने के लिए इसको यूज करते हैं next है replace करने के shortcut की होती है, control plus H, जो कि हमारी word और excel दोनों में common होती है, तो control plus H अगर हम यहाँ पे प्लस करते हैं, तो दिखें, यहाँ पे एक replace का option open हो जाता है यहाँ पे आप किस word को किस से replace करना चाते हैं, यह दोनों आपको fill करने होंगे next है control plus home, इससे क्या होता है, कि seat के पहले cell में जाने के लिए shortcut की को हम करते हैं, यूज, अगला है control plus K, तो hyperlink डालने के लिए होता है और यह same shortcut की हम excel में भी यूज करते हैं, और इसको हम powerpoint में भी, अगर hyperlink अड़ करना है, तो उसके लिए हम control plus K shortcut की को यूज करते हैं next है, नई workbook अगर आपको बनानी है, तो उसके लिए हम shortcut की यूज करते हैं, control plus N, और अगर आप पहले से कोई बनी होई workseat है, जिसको आप करना चाहते हैं, open, तो उसके लिए हम control plus O shortcut की यूज करते हैं next है control plus P, अगर आप किसी work sheet को print करना चाते हैं तो यहाँ पे control plus P shortcut की use करेंगे next है, अगली work sheet पे जाने के लिए जो shortcut की use करते हैं तो होता है control plus Pays Down और अगर आप पिछली work sheet पे जाना चाते हैं तो इसके लिए हम use करते हैं control plus Pays Up तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ control plus paste down तो इससे क्या होगा हम next seat पे आ जाएंगे जैसे कि अभी seat 1 पे थे और यहाँ पे seat 2 पे आ जाएंगे उसके बाद अगर हम यहाँ पे page up करते हैं control page up तो वापस हम आ जाएंगे seat 1 पे तो इस तरही किसा आपको समझ में आ गया होगा page up से क्या होता है पिछली seat पे जा सकते हैं जबकि paste down से अगली seat पे जा सकते हैं means next पे तो next shortcut की है control plus R जो कि काफी interesting है माली जी यहाँ पे जो भी content लिखा हुआ है इसको हमें यहाँ पे copy करना है तो simply हम इस जगे पे click करेंगे और press करेंगे control plus R तो automatic यहाँ पे जो लिखा हुआ है दाएं भाग को भरने के लिए यह text हमारा यहाँ पे आ जाएगा इस shortcut की को मैं इस वहे से use करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि हमारी recorder की default shortcut की है जो कि यहाँ पे काम नहीं करेगी आप अपने system में try कर सकते हैं से आप data copy कर सकते हैं जो हमारा दाएं side का data होगा वो यहाँ पे copy हो जाएगा ओके तो next shortcut की है control plus right arrow अगर हम इसको press करते हैं तो आप range के दाएं हो जा सकते हैं यहाँ पे control के साथ में right arrow प्रस करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे हम last में right hand side पे आ चुके हैं अगर इसी तरह केस हम press करते हैं control के साथ में left arrow तो क्या होगा हम सबसे left में आ जाएंगे तो यह होगी हमारा control plus right arrow और left arrow और यहाँ पे control plus s जो की common shortcut किये होते हैं किसी भी software में mostly control plus s हम save कर सकते हैं फाइल को next है control plus shift plus plus का sign अगर हम use करते हैं तो इससे क्या होता है cell row और column insert कर सकते हैं तो इसको हम use करके आपको दिखा रहे हैं control के साथ में shift plus plus का sign तो control shift और plus हमने press किया तो यहाँ पे आप देखेंगे कि insert का अलग से dialogue box आता है जिससे आप cell, row और column यह तीनों चीज़े आप इस dialogue box में select करके ok करेंगे तो यह automatic insert हो जाएगा next है हमारा control plus shift plus has का sign अगर प्रस करते हैं तो आप यहाँ पे date format कर सकते हैं तो माल लीजे मैंने यहाँ पे लिखा one one, one two, two zero और अगर हम इसको date format में करना चाते हैं तो simply हम प्रस करेंगे control shift के साथ में has तो यहाँ पे आप देख पा रहेंगे automatic यह हमारा जो number लिखा हुआ था वो date format में change हो चुका है अगला है control shift plus dollar इससे आप currency format में change कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे लिखा two और अगर हमें इसी currency format में change करना है तो control shift के साथ में dollar प्रस करेंगे अब आप यहाँ पे देख पा रहेंगे कि dollar two point zero लिखा हुआ है जबकि मैंने पहले क्या लिखा था आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने two लिखा था अगला है अगर आप percentage form में किसी को change करना है जिसे four को हमें percent form में change करना है तो simply हम क्या प्रस करेंगे control shift के साथ में percent sign और यह percent format में change हो जाएगा अगला है control shift plus end तो चुने होए cell में outline boundary के लिए होता है जो highlighted आपको दिख रहा है जैसे हम बाहर click करते हैं तो यहाँ पे इन सारी cells में ये cell आपको highlighted दिख रहे होगी तो boundary के लिए होता है control plus end अब यहाँ पे next shortcut की है control plus shift plus minus outline boundary को हटाने के लिए जैसे कि यहाँ पे मैंने outline boundary लगा दिये इसको हमें हटाना है तो हम क्या करेंगे control shift के साथ में minus sign प्रस करेंगे तो अब आप देखेंगे कि यहाँ से जो outline थी वो हट चुकी है इसी तरह के से control shift plus hyphen हम यहाँ पे use करेंगे तो general format के लिए होता है general format क्या है जैसे कि percentage form में हमने change कर दिया है अब इसको हमें वापस उसी form में लेके आना है तो हम यहाँ पे use करेंगे control shift के साथ में यह तो यहाँ पे आप देख पा रहेंगे यह normal जो हमारा general format होता है general यहाँ पे आपको दिखेगा इस जगे पे यहाँ कई अलग-अलग format होते हैं सभी में आप change कर सकते हैं तो यह general सबसे पहला default होता है तो अगर इस format में हमें change करना है तो हम इस shortcut key को use कर सकते हैं next है control shift plus 1 अगर आप 2.0 के साथ format करना चाते हैं किसी number को जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ 5 और अगर यहाँ पे हमें लिखना है 5.00 तो यहाँ पे control shift के साथ में हम प्रस करेंगे 1 अब आप देख पा रहे हुए 5.00 यहाँ पे आ चुका है और इसी तरीके से समय के हिसाब से format करने के लिए तो अगर आप time को format करना चाते हैं तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ 3 और इसको हमें time के साथ से format करना है तो control shift के साथ में हम प्रस करेंगे 2 अब आप यहाँ पे देख पा रहेंगे 12.00 am लिखा हुआ है 12 am ओके next है control shift plus f3 से यह होता है date के लिए तो control shift के साथ में f3 करते हैं तो यह date format में जो भी कुछ यहाँ पे लिखा होगा उसको change कर देगा तो मैं यहाँ पे कुछ भी type कर दे रहा हूँ और इसको हम date format में दिखी यहाँ पे automatic जैसे मैंने type किया इस cell में already apply हो चुका और date format में इसने change कर दिया तो next है control plus shift plus 7 इससे क्या होता है selection के आसपास outline बनाने के लिए shortcut key को करते हैं तो इसको दिखी काफी interesting है जैसे माल लीजे हमने in cells को कर लिया select अब इसके बाहर हमें outline boundary चाहिए जैसे कि यहाँ पे black color का आ रहा है और अगर हम बाहर कहीं press करते हैं outline boundary गायब हो जा रही अगर इसको हमें permanent करना है तो हम यहाँ पे use करेंगे control shift के साथ में 7 तो control shift 7 जैसे press करते हैं यहाँ पे दिखें यह हमारी एक boundary बन चुकी एक outline बन चुकी यहाँ पे अगला है shortcut key control shift के साथ में 12 तो यह print करने के लिए shortcut key होती है अगर इस silk को यह seat को हमें print करना है तो हम क्या करेंगे simply control shift के साथ में F12 प्रस करेंगे तो यह यहाँ पे printing का dialogue box आ चुका है अब आप इसको print कर सकते हैं तो next shortcut की है control plus shift plus F3 इससे क्या होता है अगर हमें heading बनानी है column की यह row की तो इस shortcut की को हम करते हैं use तो यहाँ पे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ control shift के साथ में हमें press करना है F3 अब आप देखेंगे कि यहाँ पे एक dialogue box आता है आप top row को heading बनाना चाहते हैं left column को heading बनाना चाहते हैं bottom row को heading बनाना चाहते हैं right column को heading बनाना चाहते हैं जिसको भी बनाना heading आप यहां से simply click करेंगे वो column यह वो row क्या हो जाएगा heading बन जाएगा जैसे कि हम किसी table को create करते हैं तो top पे हमारे column names रहते हैं उनको heading बनाते हैं तो यहां पे आप top row को heading बना सकते हैं तो से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक option आएगा और यह top जो हमारी cell होगी वह heading बन जाएगे यहाँ पर मैंने क्या किया है कुछ cells को कर दिया है जिसकी वज़े से यहाँ पर एक error आ रहे आप फ्रसीट लेंगे और इस तहीके से आप control shift के साथ में F3 प्रस करेंगे तो जो पहली row होगी वह heading बन जाएगी next है control plus space bar यह क्या होता है अभी के column को select करने के लिए तो यहां पर एक control shift के साथ में space अगर प्रस करतें तो दिखी क्या होता है control के साथ में मैंने प्रस किया space bar तो क्या होता है जितने भी use किये हुए cells हैं वो सारे एक साथ select हो जाते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ अभी की column को select करने के लिए अभी अभी आपने जो भी use किया है तो यह area मैंने पूरा use किया है इसमें content डाले तो इसको select करना है तो control के साथ में space bar प्रस करेंगे next है f1 जो कि help की shortcut की होते है जो कि normally जितने भी ms word, office, excel, power point इन सभी में जो help की shortcut की है वो common है f1 नया chart अगर आपको insert करना है तो हम यहाँ पर use करते है f11 और यह shortcut की कई बार exam में push ही जा चुकी तो मैं यहाँ पर प्रस करता हूँ f11 तो आप देखेंगे कि हमाई seat में chart insert हो जाता है यह हमारा chart insert हो गया next है f12 तो save as के लिए shortcut की होते है save as की कई shortcut की हम use कर सकते है f12 भी एक shortcut की होते है word और excel दोनों में common है तो यहाँ पर हम प्रस करते है f12 तो आप देखेंगे save as का हमारा dialogue box open हो गया और इस तरह के से को हम किसी दूसरे नाम से save कर सकते है next है किसी cell को अगर आप करना चाते है edit तो उसके लिए shortcut की use करते है f2 तो मैं यहाँ पर आपको use करके दिखा रहा हूँ f2 जैसे मैंने किया देखिए यहाँ पर edit करने का option आ जुका है मैं इसको change कर सकता हूँ अगर आपको करनी spelling check तो उसके लिए आप use कर सकते है f7 word और excel powerpoint इन तीनों में spelling check करने की common shortcut key होती है next है shift control f तो यहाँ पर control shift plus f भी हो सकता है इसको हम change भी कर सकते है इसका order तो यहाँ पर यह से क्या होता है bibin font की सूची खोलने के लिए जो हमारा font dialogue box होता है उसको open करने के लिए control shift के साथ में अगर f प्रस करते है तो यहाँ पर दिखिए font dialogue box हमारा open हो गया और यहाँ से हम किसी भी font को change कर सकते हैं अगला है control shift plus 10 तो क्या होता है sort menu दिखाने के लिए तो मैं इसको यूज करके दिखा रहा हूँ shift के साथ में प्रस करना है f 10 तो यहाँ पर जो हमारा sort menu होता है वो open हो जाता है इससे यहाँ पर कई सारे options होते है cut, copy, paste, special, paste, insert, delete, clear यहाँ पर कई सारे options हैं यह हमारा sort menu होता है इसको open करने के हम use करते है shift plus f 10 जो कि हमारे right clip पर जो sort menu मिलता है वो same हम यहाँ पर इससी open कर सकते है shift के साथ में plus f 10 उकी तो उमीद करते हैं इस वीडियो से काफी कुछ निया सीखने को मिला होगा तो please हमारे वीडियो को like और share जरूर करेगा साथ में हमारे चैनल को अगर अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe करें, साथ में bell icon on करें अगर इससे related कोई question है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं उमीद करते हैं, आप हमारे वीडियो को like और share जरूर करेंगे ओके, thank you, thank you for watching